स्पेशल सेशन जो बुलाया गया है वो आनन फानन में बुलाया गया है, विदाउट एजेंडा बुलाया गया है। आज पूरे उत्तर भारत में हड़ताल का तीज मनाई जाती है। महाराष्ट्र से लेकर बाकी सारे राज्यों में कल गणेश चतुर्थी बनेगी और आपने उसी के बीच में आपने ये सेशन बुलाया है, तो किसी तरीके से संदेह होता है कि केंद्र सरकार के मन में क्या है। मैं मोहन भागवत जी पे ज़्यादा टिप्पणी नहीं करना चाहूँगी क्योंकि वो बहुत सारी चीज़ें बोलते हैं। कुछ दिन पहले उन्होंने विमेन रिजर्वेशन के बारे में बात की जो खुद उनकी पार्टी नहीं सुन रही है। जो सेशन बुलाया गया, स्पेशल सेशन जो बुलाया गया है वो आनन फानन में बुलाया गया है, विदाउट एजेंडा बुलाया गया है और जिस तरीके से केंद्र सरकार एजेंडा भी नहीं दे रही है, और कल भी जब मीटिंग हुई थी ऑल पार्टी मीटिंग, उसमें यही जोर दिया गया था कि जो स्पेशल सेशन बुलाने की ज़रूरत पड़ी ये क्यों पड़ी और वो एजेंडा हमारे सामने साझा करें, पर केंद्र सरकार ने इसके बारे में कुछ नहीं कहा है। आप जो वो आठ बिल देखेंगे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को लेकर है, एक वही बिल महत्वपूर्ण है जिसका हम पुरजोर तरीके से विरोध करेंगे। बाकी आप कोई भी देख लीजिए, ये विंटर सेशन तक क्यों नहीं रुक सकता था? आज पूरे उत्तर भारत में हड़ताल का तीज मनाई जाती है। महाराष्ट्र से लेकर बाकी सारे राज्यों में कल गणेश चतुर्थी बनेगी और आपने उसी के बीच में आपने ये सेशन बुलाया है, तो किसी तरीके से संदेह होता है कि केंद्र सरकार के मन में क्या है।
मैम आरएसएस चीफ मोहन भागवत ने कहा है कि जो लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी है उसने दुनिया को डिस्ट्रक्शन की तरफ ले गई है।
मैं मोहन भागवत जी पे ज़्यादा टिप्पणी नहीं करना चाहूँगी क्योंकि वो बहुत सारी चीज़ें बोलते हैं। कुछ दिन पहले उन्होंने विमेन रिजर्वेशन के बारे में बात की जो खुद उनकी पार्टी नहीं सुन रही है, और जो सोच वो लाते हैं वो सोच ऐसी है जो विभाजनकारी सोच हो। कभी वो धर्म के बारे में बोलते हैं, कभी वो जात के बारे में बोलते हैं, अब वो आइडियोलॉजी के बारे में बोल रहे हैं। जो राइट विंग आइडियोलॉजी, जो हम भारतीय जनता पार्टी की आइडियोलॉजी देख रहे हैं, वो सिर्फ ध्रुवीकरण करने की है और समाज में एक मनमुटाव बनाने की राजनीति है।